तो कहानी के शुरुवात होती है और हमें एक कंपनी के ओयल रिक प्लैटफॉर्म को दिखाया जाता है जो समंदर के बीचो बीच था उस प्लैटफॉर्म के पास एक कश्टी पर दो आत्मी बैटे हुए थी जो कि पानी के अंदर जाकर उस ओयल रिक का कुछ काम करने वाले थ देखती है उसका साथी जो भी कश्टी में बैठा था वो अपने साथी का इंतिजार कर रहा था उसके कश्टी भी हिलने लगी थी उसे कुछ समझ नहीं आता वो लाइट जलाकर यहां वहां देखने लगा था तब ही वो अपनी तर्फ एक बहुत बड़ी शार्क को आता दे की फैमिली में उसकी वाइफ और बेटा बेटी थे वो अब एक बीच समंदर के किनारे रुकते हैं पॉल का बेटा दूर बीन में उसी प्लैटफॉर्म को देखता है जो हमने अभी कहानी के शुरू में देखा था दरासर पॉल एक इंस्पेक्टर इंस्पेक्टर था और व फैरे उसके पास थी वो पहुत सालों पहले ली गई थी वो वहाँ पर अब कुछ आत्मियों के पास चाता है और बात करता है कि मैं कोईल कंपनी की तरफ से आया हूँ जो हमारी कंपनी का प्लैटफॉर्म समंदर की बीचो बीच बनाया गया है उसी की जार्च करने में यहा इस टाउन की ऐसी हालत हो गई है वो पॉल को सही तरह से चबाब नहीं दे रहा था तबी पॉल की वाइफ गाड़ी से उतर कर आती है और एल्रे को समझाने लगती है देखी हम यहाँ पर चुटिया मनाने ट्रिप पर आई हैं हमें बस रहने की जगा चाहिए वो एल्रे को पैसे भी देती है अब वो पैसे लेकर इने एक होटेल तक ले जाता है जब यह लोग जा रही थी तो एल्रे रास्ते में अपने देवता की आगे कुछ पैसे रख देता है जिसके यह लोग यहाँ पर इबादत क्या करते थी अब उदर से एक उजरता हुआ पॉल का बैटा भी वहाँ से एक मूर्ती उठा लेता है जिसकी एक आग धकी हुई थी और उसकी जगा पर अपनी चॉकलिट को रख देता है एल्रे ने अब इन लोगों को होटेल में पहुचा दिया था मगर यह होटेल इने अच्छा नहीं लगता लेकिन यह लोग क्या करती इसके इलाव इनके पास कोई और जगा नहीं थी पॉल का बेटा अपनी आग का मास्क उतार कर एल्रे को दे देता है और शुक्रिया बोलता है एल्रे जाते हुए पॉल से कहता है कि अपना ख्याल रखना और अपनी फैमली का भी पॉल कहता है एहजा आखिर तुम क्यों कह रहे हो यह यह पर कोई खत्रा है वो कहता है हाँ ब्लैक डीमन इतना कहकर वो चला गया था मगर पॉल उसके किसी बात पर ध्यान नहीं देता पॉल को जब ही कमपनी की तरफ से कॉल आती है कि उसे अभी उसी आयल रिक प्लैटफॉर्म पर जाना होगा ये बात अपनी वाइफ को बताता है औ उसका इंतजार कर रही थी वहाँ पर जो समंदर के किनारे गार्ड बैटा था उससे पॉल कहता है कि तुम रेडियो से उस प्लैटफॉर्म पर मैसिज बेजो कि मैं वहाँ पर आ रहा हूं ऐसा करने से गार्ड इन कार कर देता है अब जो पॉल ने इसे रिकॉर्ड में रख वो आत्मी बताता है कि डर ने यहां से सब को बगा दिया है और यह डर एक बहुत बड़ी शार का है जिसको सब ब्लैक डिमन के नाम से जानते हैं पॉल उस आत्मी की यह कहानी सुनकर उस पर यकीन नहीं करता और मजजाक उड़ाने लगता है उसकी बातों का वो कश्टी च अज़ीब महसूस होने लगता है पॉल की वाइफ और बच्चे जिस होटेल में थे तभी होटेल में बैठा एक आत्मी जिसने बहुत ज़्यादा शराप पी हुई थी वो आकर इन्हें तंग का रात और पॉल की बेटी के साथ बत्तमेजी करने लगता है यह देखकर पॉल क कि वाइफ उस आत्मी के सर में वहाँ पर रखे हुई बोटल को मारती है और अपने बच्चों को लेकर उस होटेल से भाग कर बाहिर आ गई थी जब वह सभी अपनी गारी के पास पहुँचते हैं तो देखते हैं इसी ने उनकी गारी के टायर को चाकू से फार दिया था में ये देखता है कि कुछ आत्मी इस फैमिली के पीछे पड़े हुए हैं तो वो इनकी मदद करने के लिए तैयार हो गया था दूसरी तरफ पोल को दिखाया जाता है जो खत्रे से अंगजान अकेला ही प्लैटफॉर्म आयल रिक की तरफ बढ़ रहा था जब उस मिचाता है तो वहाँ पर उसे एक डॉक मिला था और साथ ही दो आत्मी जिन में से एक का नाम शेटो होता है वो बहुत जाता गुसे में और खबड़ाय हुए थे उन्होंने हातों में मारने के लिए चीजों को पकड़ा हुआ था तभी पॉल इनको अपने बारे में बताता है कि डरो नहीं मैं यहाँ पर इंस्पेक्शन जाज पर ताल करने आया हूँ यह सब कुछ ठीक है या नहीं मगर उनमें से शेटो कहता है मेरे दोस्त बहुत देर हो गई तुम्हें आने में तभी उन्हें बाहर से एक कष्टी की आवास आती है जब यह दूर भीन से देखत आती थे उन्हें खत्रे का एसास हो गया था वोस प्लैटफॉर्म के जंगलों पर चीजों को मारने लगते हैं ताके वो ब्लैक डीमन शार्क कष्टी को कोई नुकसान ना पहुँचाए जिसमें पॉल की फैमली थी मगर पॉल को इस पारे में कुछ भी समझ नहीं आती मों दोनों से पूछता है क्या कर रहे हो तुम दोनों आखिर मुझे कुछ पताओगी कि क्या हो रहा है यहाँ पर कुछ देर के बाद पॉल की फैमली प्लैटफॉर्म तक सही सलामत पहुच गई थी मगर जो कष्टी वाला इन्हें यहाँ पर लाया था वो बहुत ज़ता डरा ह हुआ था वो जब जाने लगता है तो इसी तोरान पॉल की बेटी पानी में गिर जाती है क्योंकि वो कष्टी के सहारी खड़ी थी पॉल की बेटी पानी में बहुत कुछ अजीब देखती है जहाँ पर उसे इंसानों के जिसम के कटे हुए हिससे नजर आते हैं तब ही वो असल में बहुत बड़ी शार्क थी वो उस पर हमला करने आ रही थी लेकिन इससे पहले ही पॉल की बेटी को सभी ने बचा कर बाहर निकाल लिया था अब पॉल और उसकी वाइफ उन दोनों आत्मियों से पूछते हैं या यह सब क्या हो रहा है उनमें से शेटो पनी दूर इनको निकाल कर पॉल की वाइफ को देता है जिसमें वो देखती है कि जो कष्टी उन्हीं यहाँ पर छोडने आई थी उसके पास एक बहुत बड़ी शार्क आती है जिसने कष्टी चलाने वाले आत्मी की साथ-साथ कष्टी को भी निगल लिया था यह नजारा देकर वो ब बड़ी सी शार उस इनसान को एक जटके में खा जाएगी और इसलिए मैं और मेरा साथी यहाँ पर रह रही हैं क्योंकि अगर हम रेडियो से किसी से राप्ता भी करती हैं तो कोई हमारा जवाब नहीं देता कोई भी यहाँ पर आने के लिए तैयार नहीं है और मैं तो हिरा कि तुम लोग यहाँ पर कैसे आ गए पॉल को अभी भी किसी बात पर येकिन नहीं हो रहा था वो अब उन दोनों के साथ प्लैटफॉर्म को चेक करने लगता है जिससे उसे पता चला था कि यहाँ की कोई भी चीज सही तरीके से काम नहीं कर रही शेटोर उसका साथी पॉल को बताते हैं कि शार की अटैक हमले की वज़ा से इसकी हर चीज खराब हो चुकी है उसका जब दिल चाता है हमला कर देती है और इसी बारे में कमपनी को भी पता है कि यहाँ पर कुछ भी ठीक नहीं है मगर वो इसकी हालत सुधारने की कोशिश नहीं करती पॉल अब इन दो करता है कि यह लोकेशन हमारी कमपनी के लिए बहुत अच्छी थी मगर पानी की इतनी गहराई में यह सब कुछ करना मना था हमने असूलों की परवान ना करते इस प्लैटफॉर्म को खड़ा किया हमने गौड की बनाई हुए नेचर कुद्रत को खराब करने की कोशिश की यह सबी अब पानी के अंदर जाकर प्लैटफॉर्म को फिक्स करने के लिए तैयार थे यह लोग स्टीम की कैपसॉल का इस्तिमाल करके पानी के अंदर जाने वाले थी जबके इसी तुरान वो शार्प भी उस प्लैटफॉर्म से टक्रा रही थी शेटो का साथी उस कैपसॉल में बैट कर पानी की गहनायों के अंदर जाकर प्लैटफॉर्म को फिक्स करने की कोशिश करता है तब ही उसकी नजर वहाँ पर लगे हुए एक बॉम पर पड़ती है जिसको हमने कहानी के शुरू में देखा था इसका मतलब वो लोग इस प्लै उस निशन थी और कुछ भी नहीं था तब ही उसे अपने पास आता हुआ खत्रा भी महसूस होता है उसे शार्क नजर आ रही थी इसलिए तुपारा से वो कैपसॉल में बैट जाता है मगर शार्क उस कैपसॉल पर छपट पड़ती है वो उसे गहनायों में ले जाने लगी पॉल ऊपर ये देखकर उस कैपसॉल को रोकने की कोशिश कर रहा था मगर नहीं कर पाता तब इस शेटो तो किसी तरह से पानी से निकल कर बाहर आ गया था पॉल उससे उसके साथी के बारे में पूछता है तब इस शेटो के साथी का जिसम ने पानी के ऊपर आता दिखाई लगी थी पॉल की बीटी ने भी सब कुछ देख लिया था जिसे देखकर वो बिडर कई थी पॉल अपनी वाइफ के साथ अंतर आता है वो दोनों अपने बच्चों के आने वाले कल के बारे में बात कर रहे थी और सोचते हैं कि अब क्या करेंगे वो तब ही पॉल अपनी मैं क्या करती मुझे अपने बच्चों को बच्चा कर तुम्हारे पास लाना पड़ा इतनी देर में पॉल के बच्चे भी उनके पास आ गए थी उसका बेटा शेटो के साथी के बारे में पूछता है जो अब मर चुका था क्योंकि वो पॉल के बेटे का काफी अच्छा दो कहता है कहता है सब मेरी वज़ा से हुआ तब ही उसे अपनी तर्फ कुछ कष्टियां आती दिखाई देती हैं मगर ये सिर्फ उसकी हैलोस नेशन थी उसके ख्यालात थी लेकिन वो जल्दी से फ्लेयर गन को चलाता है जिस पर शेटों से मना कर रहा था कहता है ये क्या कर र इंजन रूम में जाता है ताके वो जनरेटर को ठीक कर सके उधर दोसरी तरफ पूल की वाइफ और बच्चे कुछ ढून रहे थे तब इसी तुरान पॉल्स के बैटे को कुछ डॉल्स गुडिया मिलती है वो खुछ से कुछ करने की कोशिश कर रहा था वो सभी डॉल्स पानी में गिर गई थी उधर दूसरी तरफ पॉल की वाइफ को दिखा जाता है जिसको कुछ पेपर्स का अगसात मिले थे जिससे उसे पता चलता है कि पॉल्स को पहली पता था कि ये प्लैटफॉर्म अब ठीक नहीं है मगर फिर भी इसने कंपनी से ये कहा कि यहां पर सब कुछ ठीक है उधर पॉल की बेटी अपने भाई को ढून रही थी जो उस शार के टक्राने के वज़ा से पानी में गिर गया था और मदद के लिए चिलनाने लगता है जी सुनकर सब उसकी मदद को भागते हैं पॉल की वाइफ ने पानी में च्छानाग लगा दी थी उसने चल्दी से अपने बेटे को बचा लिया था उधर पॉल उस शार का ध्यान बटकाने की कोशिश कर रहा था जो अब इनकी दर्फ आ रही थी उसने अपने बेटे और वाइफ को बचा लिया था मगर यहाँ पर पॉल की वाइफ अब उससे नरास थी कहती है पॉल मैं जान तो तुम हो बॉल अपनी वाइब से कहता है देखो मैं क्या करता सब कंपनी और हमारे फाइदे के लिए मैंने किया पाके मुझे बहुत सारे पैसे मिल सके और मैं अपनी फैमिली के साथ एक अच्छे जिंदकी कुजार सकूँ इसी दोरान वो ब्लैक डीमन शार इनके नीचे और बॉम जो नीचे लगा हुआ था उसके फटने में भी बस अब एक घेंटा बचा था पॉल ने जनरेटर को भी ठीक कर लिया था मगर यहां से बचपाना अब उसे मुश्किल लग रहा था वो शेटों से बाते करते हुए कहता है हाँ मैं ही हूँ जिसने उन पेपर्स को किया था कि यहां पर सब कुछ ठीक चल रहा है तब हमें यहां पर पता चलता है कि जो बाउम इस प्लैटफॉर्म के नीचे लगाया था वो भी कंपनी ने पॉल को मरवानी के लिए लगाया था कि यह सब उनकी एक चाल थी ताकि पॉल यहां पर आए और वो इसे मार सकें औ पैसे भी ने ना देने पड़ें शेटो सब सुनकर पॉल से कहता है हिम्मत नहीं हारो रस्ता ढूंडो जितनी जल्दी हो सके तुम्हें अपनी फैमली को बचा कर यहां से ले जाना होगा अब वो सभी एक प्लैन पर काम करते हैं पॉल की वाइफ और बच्चे एक तूटी ह कुई कष्टी को ठीक करने लगे थे जबके शेटो रेडियो को ठीक कर रहा था यहां पर पॉल को पता चनता है कि शेटो सिर्फ इनकी मदद की खातिरी सब कुछ कर रहा था वो उससे कहता है मैं पानी के नीचे जाऊंगा और जो बॉम इस प्लैटफॉर्म के नीचे लगा हुआ है उसको हटा कर यहां से दूर ले जाऊंगा जिससे वो ब्लैक टीमन शार मेरी पीछे आएगी और तभी तो मेरी फैमली को पीछे से किस्टी में बिठा कर यहां से ले जाना शेटो जो अब पॉल का अच्छा दोस्पन चुका था वो समझ जाता है कि पॉल खुद को सेक्रिफाइस को बानी देना चाता है वो पॉल को ऐसा करने से रोक रहा था वो कहता है नहीं सब मेरी वज़ा से हुआ है ना तो मैं ही इसे ठीक करूंगा अब जब बाम के फटने में दस मिन्ट रह गए थे वो पानी में जाने से पहले अपनी वाइफ से मिलता है और मिल चुका था उसने उसे उतार लिया मगर उसे अंताजा पे हो गया था कि वो डीमन शार्क उसके पीछा करने लगी थी जिससे बचने के लिए वो बेक जाली में छुप गया था तब ही पॉल की ऑक्सीजन खत्म होने लगती है वो रेडियो के जरी अपनी वाइफ से बात क किये थे ताकि शैटो उन्हें सही लोगों तक पहुचा सके जिसके बाद आखिर में वो अपने फैमली को गुडबाई बोलता है पॉल के बच्चे काफी दुकी थे क्योंकि उनके डैट ने अपने बच्चों और वाइफ को बचाने के खातिर अपनी जान देती थी पॉल अ केलरे वहाँ पर अपनी मोटर बोर कश्टी को लाता है और सबी को बचाकर वहां से ले गया था जाते हुए ये लोग देखते हैं कि प्लेटफॉर्म पूरी तरह से तबाह होकर पानी में गिर जाता है पॉल के सेक्रिफाइस से सब कुछ ठीक हो चुका था उसने अपने जा फैमली और बहुत से लोगों की जान को बचाया था और इसे के साथ इस फिल्म की कहानी यही पर खत्म हो जाती है